असलाव अलेकम, मेरा नाम डॉक्टर फैसल है और मैं किंस्टन हॉस्पिटल मास अप्टैंक का डिरेक्टर हूँ दो दिन पहले, यानि 27 के दिन, शाम में एक पेशन्ट आये थे जिसका नाम असमा बेगम था फैमली बोले कि हमा को कि उनको जॉन्डिस हो गया, एरखान हो गया बट जो पेशन्ट हमार पास आये, उनको बहुत दम चड़ रहा था, saturation बहुत लो था और BP record नहीं हो रहा था, जबका जब blood test करे, echo करे और फैमली को बताया गया कि पेशन्ट को जॉन्डिस नहीं है, severe heart failure है pump नहीं कर रहा है heart बिलकुल, वो जानने पर फैमली ने हमें इजाज़त दी कि हम पेशन्ट को ventilator पे डालें, हमार पास सारे कागज़ात मौझूद हैं, सारे paper work हैं, सारे concerns हैं उनकी रजामंदी के बाद ही, पेशन्ट को ventilator पे डाला गया, और फैमली को explain कर दिया गया कि chances of survival सिर्फ एक percent है, इसके बाद ही हम लोगों ने treatment चालू किया है, काफी देर तक काफी मेहनत मशाख़त के बाद 6-7 घंटे कोशिश करने पर भी patient की जान नहीं बत सकी, जब हम लोगों ने ये उनको reveal किया, family काफी violent हो गई और हम कोई blame करना शुरू कर दिया, उनसे जो basic payment लिये थे, वो भी वो लोग लड़के वापस ले लिये, हमार पास अभी दी blood samples है, सारे recording है, जिसमें clear cut है कि patient को heart failure था, और कोई jaundice नहीं था, ना तो मैं फरार हुआ हूँ, जो commonly news में फैलाया गया है, ना तो कोई police case हुआ है, ना तो कोई autopsy हुई है, सो alhamdulillah हम लोग यहीं हैं, और बिलकुल ready हैं किसी से भी cooperate करने के लिए जो family का कहना है कि 5 घंटे तक किसी को मिलने नहीं गया है, मिलने नहीं दिया गया है, वो absolutely जूट है गलत है, मेरे पास CCTV footage है, कि every half an hour को, उनकी बहन, उनके husband और उनके एक भाई, वो आई वे थे, उनको मैं regularly बता रहा था, update दे रहा था, उसमें से उनकी पड़े family वाले काफी बतमीज थे, गाली गलोच कर रहे हैं थे, फिर वो सब को मैंने इग्नोर किया, और अपनी जो duty है, patient को बचाने की, वो हम लोगों ने पूरी किया हो, कोई भी police case नहीं हुआ है, ना तो मेरे उपर हुआ है, ना हॉस्पिट पे हुआ है, ना कोई autopsy के लिए गया है, अगर आ काफी family बहुत violent हो गए, बतमीज हो गई, police भी कोशिश करी, बट control नहीं कर सकी, इन दोरान हमारे hospital के एक doctor पे भी हाथ उठाया गया, जो बिल्कुल illegal है, और गलत चीज है, मैं चाह रहा हूं कि इसके पर भी action लिया जाए। सारी इज़ते लाही के लिए है, और लाही महरबाद नहायत रहम वाला है, हज और उम्रा का फरीजा अदा कीजिए, अलहीन global services private limited के स्टार और budget packages के साथ, हरमेन शरीफ के खरीब, स्टार होटल्स में खयाम, तीन वक्त हैदरबादी जाइखेदार खाने, AC बसे के जरीए मुखदस मुखामाद की जारते, साओी एलाइन्स की डारिक फ्लाइ, हकूमत साओी अरब और हकूमत हिंदूस्तान से मंदूर शुदा, अलहीन ट्रैवल्स की जानिब से हाजियों के लिए एक बहतरी तोहफा, अलहीन के साथ उम्रा ट्रैवल करने वालों के लिए नेक्स्ट उम्रा ट्रिप पर 1% कैश बैक हासिल कीजी, मुख्तलिफ मुमालिक के विजास और एर टिकिटिंग के लिए एक बार जरूर तश्रीफ लाएं, आज ही अपना सफर बुक करें, अलहीन ग्लोबल सर्विसेस, प्राइवेट लिमिटेड, फस्ट लोर, बाब कर दो दो